पंदरा तारीक है, आज कौन सी तारीक है? आएं? ग्यारा, बारा, तेरा, जवदा, पंदरा पंदरा तारीको स्लामन महिने की शिवरत्री पड़ेगी जिसका विशेग आप अपने नगर के जो ब्रामन जन हों, पंडित जन हों, विद्वत जन हों, भूदेव हों उनसे भी अपने घर में बुलाकर आप 15 तारी को अभिशेख सावन की शिवरात्री का करवा सकते हैं जो लोग नहीं बुलवा पाएं वो बड़े आनंद के साथ में आप और हम सब रात्री को 9 वजे शिवरात्री के दिन बाबा का ओन लाइन अभिशेख करेंगे बड़े भाव के साथ पिछले वर्ष जिन जिन ने करा मेरे बाबा ने उनकी जोलियां खुशियों से भरी अपने घर में थोड़ी सी मिट्टी लाकर उसका शिवलिंग का निर्मान करना ठाली के अंदर और जो पूजन का समान यहां से बताया जा रहा है आस्था चिनल के माद्वियम से रोज प्रती दिन यह पूजन का समान तथा चालू होने के पहले और बाद में बताया जाएगा एक लोटा जल गेहु के 21 जिससे वंचवरत भी के लिए रहें कमल गटे 5 क्योंकि कमल के फूल नहीं मिल पाते इसलिए कमल गटे बाबा देव दिदेव महादेव को चड़ाने के लिए चावल साबुद साबुद दाने मतलब आखा दाना चावल तूटा हुआ ना हो 108 दाने चावल के काली मिर्च 21 काली तिल काली तिल एक चुटकी धतूरा एक बेल पत्र साथ शमी के पत्र साथ गुलाब के फूल लाल मिल जाएं तो सबसे अच्छी बात है साथ ना मिले तो सफेद पुष्प भी चलेंगे कोई से गोल सुपाडी पूजन की सुपाडी तीन क्योंकि दो गोल सुपाडी का गणे जी गोरा जी बनेगा एक सुपाडी का संकन जनेउ का जोड़ा दो देसी घी का दीपत दो एक दिया अखन चलेगा अभिशेक तक और देख दिया आर्थी उतारने के लिए फल पांच मिठाई परसाथ जो तुमारे घर में हो बुड़ हो सकर हो या जो आप बाबा को भोग लगाना चाहूँ आपकी मर्च इत्र पीला चन्नन कुछ मात्रा में मौली कलेवा नारा जो हाट में बानते हैं लच्छा वो कपूर आ भी शहद शक्कत गंगा जलादिक ये भी रखे और शिवलिंग बना कर तैयार रखना रात्री को नो बजे उजन की ठाली लगा कर रखना जिसमें रोली मौली चंदन अभीर गुलाल सब रखा हुआ हो ऐसी ठाली लगा कर रखना और बाबा की तैयारी कोई ब्रहमन देव भ रात्री को नो बजे इसलिए रखा क्योंकि पूरुष भी आ जाए क्योंकि वो भी दिन वर दुकान पर बेठते हैं नोकरी में रहते हैं हम तो बाबा से ब्रातना करेंगे कि जो जो अभी शेक में बेठे और जो काली मिर्ची समर्पित करे उसकी जिंदगी में कभी कोई ब सुख पेला सुख कौन सा है निरोगी काया दूसरा सुखे घर में आया हमारे घर में हम स्वयम पार्जी श्रीलिंग का निर्मान करें एक घंटे नो बजे से दस बजे तक रात्री को पंदरा तारी को ऑनलाइन शिवजी का भी शेक शिवरात्री के दिन सावन महिने का होगा ये भाव के साथ हम अलवर की भूमी से कराएंगे आप सब अपने अपने घरों में परिवार के साथ आनंद के साथ बेट कर एक उस्साहा के साथ में मूं उतार कर नहीं मेरा बाबा सिवरात्री के दिन तुमारे घर में सावन के महिने में आ रहे खुशी के साथ खुब आनं बोलते बोलते नमस शिवाय ये बाबा का सावन महिने का भी शेख करें, ये बार बार नहीं होता, साल में एक बार हम लोग कराते हैं और आप लोग साथ में करते हो, घर में मिट्टी का शिवलिन और विसर्जन करना है, तलाब सरोवर बावडी खुआ कहीं जाने की जरूट न लगा हो वहीं पर विसर जन्वी आप उसी में करें जिसे हमारी नदी तला पाउडी स्वच्छ रहे पवीत रहे विसर जन्वी उसी दिन राद्री को उसी समय पर बड़े भाव के साथ पूजन के